गोस्वामी तुलसी दास द्वारा रचित श्री राम चरित मानस पाठ के 705 पर आधारित संगीत में आडियो कैसेट मानस मंथन का लोकारपड कोरकपू जनरिस प्रेस कलब के सबागार में किया गया इस असर पर आडियो कैसेट के निर्माता पंडित बीपी पाठक भादवाज ने बताया कि कोरोना काल के मद्दे नजर उन्होंने ये आडियो कैसेट तयार किया है ये संपूर आडियो कैसेट एक घंटा पैंतालिस मिनट का है जिसमें राम चलित मानस पार्ट पर आधारी संगीत में कथा वाचन का निर्वरणन किया गया है उन्होंने बताया कि कैसेट में पूरी धार्मिक भावनाव को व्यक्त किया गया है जिससे लोग घर बैटे ही भजन का आनन्द ले सकें इस समन्द में गुरक्पुन नियुव से बात करते वे आडियो कैसेट के निर्वाता पंडित बीपी पाठक भरद्वाज ने कहा इस समाज के अंदर मनुष्ट एक विभिन प्रकार के जंजावतों को ले करके अपने जीवन को बिता रहा है हकीकत यह है कि जादे तर ऐसे हमारे साथी हैं जिनको जीवन का लक्षी नहीं जानकारी एक मुझे लक्स किया है और उसका फली यह होता है कि बिना नाविक के ना बहुत शागर में चली जा रही है समुंतर में चली जा रही है उसको अपने अस्थान का ही ठीकाना नहीं है मुझे जाना कहा है मैं हूं कौन और इसको इसका एक बहतर संदेश देने के लिए जो हमारे धर्म गरंतों में जो विभिन हमारे रिशीव मुनियों के जो दिया गया है उसमें सरलवहासा में अगर ग्यान अर्जित करना है तो सेराम चेत मानस जैसा कोई ऐसा दिब्विक्रती हमको नहीं दिखाई दी अगर उसका अध्यन आदमी करें तो निश्यद है कि मनुष्य अपने जीवन के उद्दिश्यों को सत पर सत अंतिम समय तक हर हा होना आये कि मानस को आधार मान करके क्यों नहीं पूर्थ के उनके उद्दार के पर पर समाज के उद्द क reduce के विद्दू को रखों कि इस तो लूलाभ रगवन कर तो नहीं वेडिक्रोंकर तो छ़ंध में लागडाउन ही था और उससे शिक्षा भी मिलेगा इस शेड़ी का मैंने नाम रखा है मानस मन्थन मानस के विभिन पहलों पर ने बालकांड से लेकर के उत्तरकांड के जो मुख्य तत्व है बहुत मुख्य मुख्य तत्व है यूतों एक घंटा 48 मिनट की का ये आडियो है